Churu में श्री डूंगरगढ़ के युवकों से विदेश भेजने के नाम पर धोखाधड़ी, कोतवाली थाने में दिया परिवाद। Churu के कोतवाली क्षेत्र में विदेश भेजने के नाम पर तीन युवकों के साथ धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। तीनों युवकों से नब्बे हजार रुपये लेकर उन्हें फर्जी वीजा पकड़ा दिया गया। पीड़ित युवक इमरान ने मंगलवार को Churu कोतवाली थाने में आरोपी के खिलाफ परिवाद दिया है। परिवाद में बताया गया कि श्री डूंगरगढ़ के मोहम्मद शरीफ, इमरान और लतीफ़ रोजगार के लिए विदेश जाना चाहते थे। इस पर एक परिचित ने उन्हें Churu के वार्ड संख्या चौबीस लोहिया कॉलेज के पास भेजा, जहां उन्हें निसार नाम का व्यक्ति मिला, जिसने तीनों से तीस तीस हजार रुपये कुल नब्बे हजार रुपये ले लिए। बाद में उन्हें दुबई का वीज़ा मंगवा दिया, लेकिन जांच करवाई तो वीज़ा फर्जी निकला। इस पर निसार से संपर्क किया तो गलत प्रिंट होने की बात कहते हुए तीन चार माह बाद वीज़ा सही प्रिंट होकर आने का झांसा दिया। रुपए वापस मांगने पर पासपोर्ट लौटा दिया, लेकिन पैसे बाद में देने के लिए कहा। उन्होंने बताया कि कुछ दिनों बाद जब रुपए मांगे गए तो उसने लौटाने से इनकार कर दिया और जान से मारने की धमकी भी दी।